चलचित्र अभियान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
सारे सरकारी उपक्रम आपने बेच डाले, पंद्रह से आपने घटा के चार साल कर दिए। क्यों? क्योंकि चार से अगर पांच करते तो उन्हें ग्रेच्युटी भी देनी पड़ती। और आज इन पे आंच है, आज इनके ऊपर खतरा है, आज इनका भविष्य दांव पे लगा है। और इसलिए पगड़ी वाले और टोपी वाले भी हमारे बुजुर्ग आगे आके आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं। नौजवानों, इस बैठक में पंचायत में उपस्थित सभी का अभिनंदन करता हूं, आभार व्यक्त करता हूं। अभी गर्मी है, करता हूं, आभार व्यक्त करता हूं। अभी गर्मी है और ऐसे वक्त पे हम लोग मजबूर होके पंचायत कर रहे हैं। मेजर हिमांशु जी ने कहा भी था कि ये अजीब हालात हो गए हैं देश में कि मोदी जी ऐसे फैसले लेते हैं बार बार, ऐसा लगता है कि हम ही जो है मजबूर होकर सड़क पे हमें आना पड़ता है, विरोध करना पड़ता है। और ये अगर गलत फैसला इन्होंने agnipath का ना लिया होता तो मैं राज्यसभा की अपनी शपथ लेके सोच रहा था कि आपके बीच आऊंगा, कि आम के बाग में बैठ के आम खाएंगे, दूध पिएंगे, आपसे मिलके आपका आशीर्वाद लूंगा, लेकिन वो भी मौका इन्होंने दिया नहीं। हमारी जिम्मेदारी थी, हमारी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि हम बोलें, गलत का विरोध करें। राजनीतिक मुख्य धारा में और मुख्य धारा के बाहर भी जो भी लोग शामिल हैं, उनकी यही जिम्मेदारी समाज ने उनको दी है। जब आप चौधरी अजीत सिंह कहते थे और उनके निधन के बाद छपरौली में आपने मुझ पे पगड़ी बांधी है, तो मेरी जिम्मेदारी बनती है कि अगर ऐसा कोई देश में फैसला होगा जिससे आपको हानि पहुंचेगी तो सबसे पहले सबसे आगे मुझे रहना है, विरोध करना है तो विरोध। और मैं विरोध इसलिए नहीं कर रहा, अभी कोई चुनाव नहीं है, अभी कोई वोट का मसला नहीं है, अभी तो लोग अपनी थकान दूर भी नहीं कर पाए और नए नए विधायक बने हैं वो अपना जश्न भी नहीं मना पाए। अभी कोई चुनाव या वोट का मसला नहीं है। अगर हम लोग पंचायत कर रहे हैं तो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें लगता है गलत।
लेकिन हमें और आपको सतर्क रहना है, ये एक शुरुआत है। इनके पास एक अपनी बड़ी फौज है, ये हमारे देश की फौज के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं और अपनी फौज को लगा रहे हैं काम पे। और उनका उद्देश्य यह है कि समझाओ लोगों को, बताओ कि बहुत अच्छा फैसला लिया है मोदी जी ने। और हमारे बीच के कई इस तरह के लोग होंगे जहां बच्चे सुबह दौड़ लगाते हैं, शाम को दौड़ लगाते हैं, ट्रेनिंग करते हैं। गांव में आपके पास आर एस एस के लोग आएंगे और कहेंगे भाई तुम विरोध मत करो, तुम्हारी बड़ी अच्छी नौकरी लगने जा रही है। आनंद महिंद्रा साहब ने कहा है कि महिंद्रा में आपको नौकरी लगेगी। रतन टाटा जी ने कहा है कि आ जाओ, टाटा के दरवाजे तुम्हारे लिए खुले हैं। अदानी जी कह चुके हैं, हमारे कैलाश विजयवर्गीय भी कह चुके हैं कि चार साल बाद क्या होना है। मैं पूछना चाहता हूं, आपने तो देखा ही है, Muzaffarnagar में भी बीजेपी का कार्यालय होगा। देश के हर जिले में जब से सरकार आई, इन्होंने मोटे लोगों से मोटा चंदा वसूला, खूब पैसा कमाया। और सबसे पहला काम अमित शाह जी ने कहा था कि हम हर जिले में बीजेपी के अच्छे कार्यालय, फाइव स्टार होटल को भी पार करने वाले कार्यालय बनाएंगे। और उन्होंने बड़े पैमाने पे देश के दूर दराज के क्षेत्रों में आज जहां कोई सुविधा आम जनता के लिए नहीं होगी, लेकिन बीजेपी का आलीशान कार्यालय आपको मिल जाएगा। और आज भी वहां गार्ड की नौकरी है, आज भी वहां किसी की नौकरी लगी होगी, तो उसकी नौकरी काट के agniveer को नौकरी दोगे या नया नौ, नौकरी पैदा करोगे? कहां से पैदा करोगे? नई नौकरियां कहां से आ रही हैं देश में? सारे सरकारी उपक्रम आपने बेच डाले, सारी जो आपके विभाग है सरकारी विभाग, उनकी हालत इतनी खराब हो चुकी है, लेकिन तब भी आप भर्ती नहीं कर रहे हो, तो नई नौकरी कहां से मिलेगी? और चार साल, हमारा तो विरोध इसलिए है कि चार साल में कोई नौकरी नहीं होती। आप जब लड़की देखने जाओगे, रिश्ता जोड़ने जाओगे और पूछा जाएगा भाई नौकरी है कि नहीं, कौन नौकरी नहीं, रिटायर है, हो जाएगा क्या रिश्ता बताओ? नहीं होने का। नहीं, मेरी तो हो गई थी, लेकिन आपकी चिंता तो मैं करूंगा। और जिनको करनी नहीं या जिनको निभानी नहीं, उन्हें कोई फिक्र नहीं, ना आगे ना कोई पीछे। तो गंभीर बात है, चार साल की कोई नौकरी नहीं। मैं पूछना चाहता हूं सरकार से, चार साल का यह आंकड़ा आप कैसे आपने फिट बनाया? ये चार साल का फॉर्मूला कहां से आया? चार साल का पांच साल भी हो सकता था, पांच का सात भी हो सकता था, दस भी हो सकता था, बारह भी हो सकता था। पंद्रह से आपने घटा के चार साल कर दिए, क्यों? क्योंकि चार से अगर पांच करते तो उन्हें ग्रेचुइटी भी देनी पड़ती, ग्रेचुटी भी नहीं देना चाहते हैं। चार साल बाद ये सरकार आपको कुछ नहीं देगी। गांव में आप लौट के जब आओगे अग्निवीरों, आप ये भी नहीं कह सकते कि हम फौज में थे। पूर्व रिटायर्ड फौजी की जितनी सुविधाएं हैं आपके लिए वो कोई सुविधा आपको उपलब्ध नहीं कराई जाएगी। आज जब आप बीमार पड़ता है कोई फौजी तो are N R hospital जाता है, विशेष अस्पताल, अलग चिकित्सालय आपके लिए बनाए गए, अच्छी सुविधा है। वे सारे अस्पताल में कौन जाएंगे, कौन लोग भर्ती होंगे जब चार साल में की नौकरी रह गई? जैसे जैसे धीमे धीमे रिटायर हो जाएंगे, इन्होंने कह दिया कि चार साल की भर्ती होगी, इससे अतिरिक्त कोई भर्ती नहीं होगी, इससे अतिरिक्त कोई भर्ती नहीं है, बस चार साल की भर्ती है। और उसमें भी पच्चीस परसेंट तक, वो भी लिमिट है। ये नहीं कहा कि पच्चीस परसेंट लेंगे, कोई जरूरी नहीं है कि पच्चीस परसेंट लेंगे। छियालीस हजार पहले वर्ष में लेना है इस साल में, उसमें से पंद्रह हजार, ये उम्मीद ना रखें कि पंद्रह हजार को चार साल बाद भी नौकरी मिलेगी, ये भी तय नहीं है। तो कई इसमें शर्तें हैं, बारीकी से देखने की जरूरत है। और हम और आप तो पहले ही समझ गए कि इनकी मंशा क्या है। हमने आपने किसान आंदोलन किया, सड़क पे आप लोग आए, उस लड़ाई में भी नौजवानों की विशेष भूमिका थी। ये टोपी वाले और पगड़ी वाले तो बैठते थे मोर्चों पे, और ये अपने मोबाइल पे और सोशल मीडिया पे लगातार प्रचार करते थे। और जब जब सड़क पे आना होता था सड़क पे आ जाते थे, और जब जब पीछे हटना होता था तो भाग जाते थे। तो असल गुरिल्ला युद्ध तो नौजवानों ने लड़ा किसानों के लिए, क्योंकि वो जानते हैं वो हमारे परिवार के सदस्य हैं। और आज इन पे आंच है, आज इनके ऊपर खतरा है, आज इनका भविष्य दांव पे लगा है। और इसलिए पगड़ी वाले और टोपी वाले भी हमारे बुजुर्ग आगे आके आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं। नौजवानों, इनका बड़ा आशीर्वाद आपको प्राप्त हो रहा है। मैं धन्यवाद देता हूं Muzaffarnagar की धरती को, Muzaffarnagar के वीरों को, हमारे lok dal के कार्यकर्ताओं को कि हमने मंच सजाया, ये नौजवानों के लिए मंच बनाए। बोलने की तो मेरे पास कम बातें हैं, लेकिन मैं सुनना चाहता था और मैंने सुनी है। नौजवानों ने बड़े तरीके से अपनी बात रखी। मैं बधाई देता हूं नौजवानों को। ये हमारे पार्टी का भी भविष्य है और इस समाज का भी भविष्य है और देश का उज्जवल भविष्य है। Muzaffarnagar का ये नौजवान जिन्होंने मंच को सजाया, मेहनत करी, लोगों को निमंत्रण दिया और आप लोग जुट के आए, मैं सबको धन्यवाद देना चाहता हूं। ये कि शुरुआत है, ये सिर्फ शुरुआत है और मुकाबला बड़े झूठे लोगों से है। ये कहते हैं कि हमारे पास पेंशन देने के पैसे नहीं है, क्या करें, कटौती तो करनी पड़ेगी। कटौती करनी थी तो क्या पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का जहाज जब मोदी जी ने लिया, आपसे पूछ के लिया था क्या? जब बीस हजार करोड़ का नई संसद भवन को के निर्माण में जो योजना लाए, क्या किसी ने मांग करी थी कि वो पुराने पार्लियामेंट से अलग हटके नई बिल्डिंग बनाओ, इंडिया गेट को पूरे को उजाड़ दो? Muzaffarnagar किसी आदमी ने मांग करी थी क्या? आप उस फैसले से इत्तेफाक रखते हो? अगर कटौती करनी है तो वाई श्रेणी, जेड श्रेणी, पता नहीं कहां कहां की कितनी बड़ी बड़ी सिक्योरिटी रहती है इनके साथ। चौधरी अजीत सिंह जी नहीं रखते थे कभी, और ना मेरे साथ कोई है, मेरी तो सिक्योरिटी वाई जेड जी सब कुछ आप हो, हमें नहीं जरूरत। अगर बचत करनी है तो वहां बचत कर लो, लेकिन देश की रक्षा होनी चाहिए। देश की रक्षा करने वाले हमारे फौजी का सम्मान होना चाहिए, उनके लिए सुविधाएं और देनी होंगी। और मैं आपके बीच आंकड़े रखना चाहता हूं जो सच्चाई है। ये जो कह रहा है कि डिफेंस का बजट बढ़ता जा रहा है, दस साल को आप हिसाब लगा लो, दो हज़ार ग्यारह बारह से लेकर दो हज़ार इक्कीस बाईस तक देश के बजट में जितना कुल खर्चा था, जो कुल व्यय था, जो टोटल गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर था, टोटल एक्सपेंडिचर, उसका दो हज़ार ग्यारह बारह में डिफेंस पे सोलह सोलह दशमलव सात परसेंट खर्च होता था और वो घट के तेरह परसेंट हो गया। दस साल में घटा है डिफेंस पे एक्सपेंडिचर। दस साल में टोटल एक्सपेंडिचर में जो तरक्की का दर है, प्रगति का दर है, वह दस परसेंट से ज्यादा है और डिफेंस में आपने आठ दशमलव तीन परसेंट ज्यादा खर्च किया है। यानी जो बढ़ोतरी होनी थी, और इसलिए आज ये दावा कर रहे हैं कि हमें फौज में तकनीकीकरण लाना है। जैसे इजराइल लड़ती है, आप देख रहे हैं रशिया और यूक्रेन में युद्ध चल रहा है तो ड्रोन युद्ध कर रहे हैं। इस तरह की बातें हैं, इस तरह की बातें आपको बरगलाने के लिए लोग करेंगे। अगर तकनीकीकरण लाना है तो बजट को बढ़ाना पड़ेगा। आप फौजी की पेंशन काट देंगे तो फौज का मनोबल गिर जाएगा, खत्म हो जाएगा और लड़ने की क्षमता समाप्त हो जाएगी। कोई तकनीकीकरण होने वाला नहीं है। और मैं दावे के साथ कहता हूं, उनके पास कोई योजना नहीं है। आज जो पहले इससे पहले जो सेना में भर्ती होते थे, बड़े बड़े अधिकारियों ने इसका विरोध किया। क्यों किया? मैंने भी उनसे बात की, समझने की कोशिश की और उन्होंने मुझे बताया कि फौजी तीन साल की तो ट्रेनिंग के बाद तैयार होता है जिसको सियाचिन में लड़ना है। तीन साल से पहले फौजी तैयार नहीं हो पाता, उसकी बड़ी टेक्निकल ट्रेनिंग होती है। और ये छह महीने की ट्रेनिंग दे रहे हैं, छह महीने की ट्रेनिंग में क्या सीखेगा वो? वे agniveer नहीं बनेगा, वो अभिमन्यु बनेगा। वो अभिमन्यु कितना चक्रव्यूह में उसको मारने का इन्होंने इंतजाम बना रखा है। और मेजर जनरल योगेंद्र जी ने कहा है कि फौज मरने के लिए नहीं होती, मारने के लिए बनाई जाती है।
जिस घर का शहीद होता है उसके दर्द को आप समझने की कोशिश करें मोदी जी। उनकी शहादत पे, उनकी लाशों पे आपने खूब राजनीति की है। पिछला चुनाव, लोकसभा का चुनाव कैसे जीते हो हमें याद है। आपने उस चुनावी अभियान में एक भाषण दिया था कि एक वोट सेना के सम्मान में मुझे दे दो, याद होगा। ऐसी भाषा कभी किसी प्रधानमंत्री पद के दावेदार ने कभी नहीं कही, कभी किसी प्रधान के उम्मीदवार ने भी देश की धरती पे खड़े होकर ऐसे वोट नहीं मांगी होगी जिस तरह से आपने सेना के नाम पे वोट मांगी थी कि सेना, वो जो कीर्तिमान सेना करती है, जो रखवाली सेना के फौजी करते हैं, उसको भाजपा के रूप में दिखा करके कि हम लोग कराते हैं। हमने उनको वहां प्रोत्साहित किया लड़ने को और हमने उनको भेजा लड़ने को, तब जाके लड़ाई लड़ रहा है। नहीं, जो फौजी देश की सीमा पे खड़ा है वो अपने कर्तव्य का निर्वाह कर रहा है। अगर उसे पूरी ट्रेनिंग नहीं होगी तो कौन जिम्मेदारी लेगा? जब वो शहीद की जो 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 डेड बॉडी वापस गांव में आएगी, गांव के गांव रोएंगे, ये हमारे भाई हमारे बालक हैं, इनकी जिंदगी आपके लिए सस्ती होगी लेकिन हमारे लिए बेशकीमती है। इनके साथ, इनके जीवन के साथ खिलवाड़ मत कीजिए मोदी जी। मैं आपसे आग्रह करता हूं, अभी तो हम अच्छे रूप में आपके सामने हैं, बड़े शांति से पंचायत कर रहे हैं। आप तो बताया जाता है कि बहुत जिद्दी हो, लेकिन Muzaffarnagar का आदमी तो आपसे ज्यादा डबल जिद्दी है। मैंने पहले भी कहा था किसान पंचायत में कि आपसे ज्यादा जिद्दी हम लोग हैं, और जो सच्चा आदमी होता है, जो ईमानदार होता है, वो जिद्दी होता है, क्योंकि वो लड़ाई सर उठा के लड़ता है। हमने कोई दगा नहीं किया। राजपाल जी कह रहे थे कि फौजियों ने बड़ा सपोर्ट किया था मोदी जी को, लेकिन आप इनकी इतिहास खोल के देखेंगे, गुजरात से लेकर के यहां तक जहां तक पहुंचे हैं, जो इनका ज्यादा साथ देता है, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको इन्होंने ठगा नहीं है। इसलिए जो हमारे साथी कुछ पहले हमारे यहां होते थे, बीजेपी में चले गए, और आप पे भी डोरे डालते होंगे, चुनाव बाद डोरे डालते होंगे कि आ जाओ भाइयों, उन्हें बता दो कि तुम ज्यादा साथ दे रहे, सबसे पहले जो है कैंची तुम पे ही चलनी है, और चल रही है। ये आप पे ही कैंची चल रही है, ये कुल्हाड़ी आपको ही मारी जा रही है। पंजाब, राजस्थान, हरियाणा, उन प्रदेशों पे जिन क्षेत्रों ने किसानों के लिए लड़ाई लड़ी, ये उस समाज को निपटाने के लिए योजना लाए हैं। ये agnipath योजना नहीं है, तो ठगी योजना। ये आपको ठगने के लिए योजना लाए हैं, ये आपका हक मारने के लिए योजना लाए हैं। ऐसी योजना को हम स्वीकार नहीं कर सकते।
और अंतिम अंतिम दिन तक, जब तक ये गिनती इनकी पूरी नहीं होती सरकार की, तब तक हम इस योजना का विरोध करेंगे। या तो यो, योजना खत्म होगी या ये सरकार बदली जाएगी। ये फैसला भी समय रहते आपको करना होगा। बाकी देखो, अभी पर्ची पे मुझे लगा कुछ गन्ने की बात होगी, पेमेंट की बात होगी, बिजली की बात होगी, किसान की बात होगी। पर्ची पे लिखा है बुलडोजर। ये कोई मुद्दा नहीं है, ये कोई मुद्दा नहीं। योगी जी को तो चलाना भी नहीं आता होगा, योगी जी तो ट्रैक्टर नहीं चला सकते। हाँ, टेंशन ना करो, बुलडोजर स्टार्ट ये करेंगे, चाबी हम ले लेंगे, चाबी हम खोस लेंगे इनसे। सबसे बड़ा सवाल आज देश के सामने रोजगार का ही है। बहुत बड़ी चिंता लोगों की है, नौकरी नहीं मिल रही। दो हज़ार अठारह में अर्धसैनिक बलों की नौकरी निकाली थी इन्होंने, पचपन हजार की भर्ती, और नागपुर से पैदल चल के दिल्ली आ रहे हैं बच्चे। अठारह में नौकरी निकली, उन्नीस में इम्तिहान लिया, एक साल बाद रिजल्ट निकाला और सबको नौकरी दी नहीं, पद भरे नहीं गए पूरे। अब वो पद खाली छोड़ रही सरकार जानबूझकर। सेना में भी उन्होंने यही किया, जानबूझकर दो हज़ार उन्नीस के बाद भर्ती नहीं की। आप नौजवानों समझ लो, जो आपके बीच आके आर एस एस वाले कहेंगे ना, देखो नौकरी मिल तो रही है, मोदी जी का इतना बड़ा दिल है, देखो उन्होंने आपको नौकरी दी है, नई नौकरी मिल रही है, कितनी अच्छी बात है, चार साल की भले सही हो, नौकरी है तो, यही कहेंगे आपको। दो हज़ार उन्नीस में अस्सी हजार भर्ती किए थे, दो साल तीन साल पूरे भर्ती नहीं करी, उसके बाद छियालीस हजार आधी नौकरी निकाली है, और वो भी नौकरी नहीं है, ट्रेनिंग है, तो आर्मी का I T I बना दिया। तो इनसे बच के रहना। ये तो ऐसे लोग हैं कि आपकी जब जेब कट जाएगी तो आपको आके बताएंगे बहुत अच्छा हुआ भाई, टेंशन खत्म। अब बेकार में बटुआ संभाले फिरते थे, बार बार हाथ जाता था तुम्हारा बटुए को संभालने के लिए, अब किसी और का भला हो जाएगा, बुरा मत मानो, तुम्हारी जेब कट गई, यही बताएंगे आपको। ये गंजे को कंघा बेच सकते हैं, बेचने में माहिर हैं, तो इनसे सतर्क रहना, होशियार रहना। आज दूसरी पंचायत है, कल यहां से मैं बिजनौर जाऊंगा। लगातार सोलह तारीख तक हमने घोषित किया, सोलह के बाद हाउस होगा और सदन में भी मौका मिलेगा। सदन में भी बेरोजगारी के सवाल, नौजवान के सवाल, किसान की बात, Muzaffarnagar की बात, वहां सदन में सदन की गरिमा रखते हुए रखूंगा, ये मैं आपको वादा करता हूं।
और इस पहले चरण के बाद हमारे पास तो प्रतिभाशाली नौजवान भी हैं और प्रतिभा भी आ गई है। राजस्थान से चल के आई, धन्यवाद देता हूं। इस मुद्दे में राजस्थान में भी बहुत उबाल है, हरियाणा के नौजवान भी सड़कों पे आए थे। अगर ये सरकार मनमानी करेगी और आपकी बात नहीं मानेगी तो वहां भी जाकर हम लोग जहां विरोध करेंगे, जहां कोई विरोध करेगा सरकार का, सबसे पहले हम लोग वहां पार्टी के कार्यकर्ता पहुंचने का काम करेंगे। तो मैं धन्यवाद देता हूं बहुत। हाँ, दिल्ली की भी कॉल करेंगे, पहले हम लोग ये पंचायतों का सिलसिला है, मैं आपका देख लूं क्या है, ब्लड प्रेशर कितना हो रहा है आपको। नहीं, शुगर तो होती नहीं, देखो Muzaffarnagar में डायबिटीज नहीं होती किसी को, खूब मीठा खा लो कोई दिक्कत नहीं, और <laughs> दुनिया को खिलाते भी आप ही हो। तो शुगर की चर्चा नहीं करूंगा, लेकिन ब्लड प्रेशर देखने आया था, ब्लड प्रेशर ठीक लगा मुझे। आपने खून की पुकार आज सुनी है और खून की पुकार आगे भी सुनोगे। मैं लाख बार धन्यवाद करता हूं Muzaffarnagar की धरती को और आह्वान करता हूं कि ऐसे ही आगे जो पंचायतें होंगी हमें आशीर्वाद दीजिएगा और ताकत दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।